नमस्कार, हमारे विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं शशांक भट्ट। कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना ने इस समय पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले रखा है और इसी दौरान कई देशों ने लॉकडाउन का आह्वान किया। भारत उसमें अग्रिम रहा। भारत सरकार ने तुरंत फैसला लिया और देश में लॉकडाउन के पीरियड को अब और बढ़ा दिया गया। इस दौरान कहीं से कई इलाज को लेकर साथ साथ रिसर्च चल रहा है। साथ ही अब आपको बताएं कि जो लोग घरों में हैं उनको भी कुछ ना कुछ समस्याएं हो रही हैं और उसी विषय पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं लॉकडाउन और मानसिक स्वास्थ्य को लेकर। और तमाम जानकारियां देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं मनोवैज्ञानिक Dr. MUKUL SHARMA जी। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
और सर, पहला सवाल तो मेरा यही है कि लॉकडाउन का जो असर है वो मानसिक तौर पर लोगों पर कैसा पड़ रहा है?
देखिए, बहुत ही सामान्य जीवन में हम लोग रहा करते थे और हमारा एक सिस्टम था कि हम ऑफिस जाएंगे, शॉप पर जाएंगे, अपने बिजनेस थे लोगों के एंड घर से बाहर लोग निकलते थे। अचानक से जो पूरे विश्वव्यापी ये समस्या हमारे सामने आई, उसमें अचानक से हमारे माननीय प्रधानमंत्री ने एक डिसीज़न लिया हम सबकी, हम लोग बचाने के लिए कि हम लॉकडाउन करेंगे।
जी।
तो लॉकडाउन में जब हम लोग घरों के अंदर बंद हो गए तो दो दिन, तीन दिन, चार दिन तक हम मैनेज कर पाए। उसके बाद बहुत सारा एक डर पैदा हुआ क्योंकि कोविड नाइन्टीन के इश्यूज़ का अभी बहुत अच्छे से इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। हम सब रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन एक डर की स्थिति पैदा हो रही है उसके अंदर कि हमारे अंदर कहीं किसी ने टच कर लिया तो उसको लगता है अरे ये तो नहीं हो गया, कोई सामान देने आ गया तो उसको लगता है कि ऐसा तो नहीं हो गया, दूध वाला आ रहा है कभी तो लग रहा है कि इसकी पॉलीथीन को साफ़ करो।
जी।
तो एक डर का माहौल अंदर पैदा हुआ जिसकी वजह से बहुत सारे फियर डिसऑर्डर्स तक हुए और अभी हमारे कुछ सुसाइड टेंडेंसीज तक आई लोगों में, जिन जिनसे बहुत सारी बातें करके मोटिवेट करके हमने उनको थोड़ा सा बचाने का प्रयास किया।
जी। तो मतलब कुल मिलाकर ऐसे केसेस सामने आए हैं इससे जुड़े हुए डर के कारण जो है।
पिछले पाँच और छः दिन में लगभग सत्ताईस मैटर्स हमारे पास आए हैं, जिसमें से तीन सुसाइड टेंडेंसीज के मैटर हैं कि उसको ऐसा लगता है, उन तीनों केसेस में ऐसा लगता है कि इकोनॉमिक हमारा ख़त्म हो गया, हमें जॉब नहीं मिलेगी, हमारा करियर ख़त्म हो गया और तीनों ही लोग मैरिड हैं कि हम बच्चों को कैसे अब सर्वाइव करेंगे, कहाँ जाएंगे, कैसे पढ़ेंगे और रेंटल प्रॉपर्टी में रहते हैं तो रेंट कैसे देंगे। तो बहुत सारा फियर डेवलप हुआ तो वो डिसऑर्डर में कन्वर्ट हुआ और डिसऑर्डर से सुसाइड करने का उन्होंने प्रयास किया। घर में कोई था तो बच पाए और हम लोग की टीम वहाँ पहुँची, थोड़ा सा उनको मोटिवेट किया और लगातार हम फ़ोन पे उनको मोटिवेट कर रहे हैं और उनको बचाने में सफल हुए।
जी। तो डॉक्टर साहब, जो डर है, लगातार जो डर का माहौल है, अगर वो यूं ही बरकरार रहता है तो मतलब यूं कहें कि मानसिक रोगी बन जाता है कोई भी व्यक्ति।
जब हमारे मस्तिष्क में बहुत ज़्यादा विचार आते हैं जिसकी फ्रिक्वेंसी कैपेसिटी बहुत फ्लैक्चुएट करती है, या विचार नहीं आते हैं या कोई अच्छे से आंसर, परफेक्ट आंसर नहीं मिलता है, तो हमारा ब्रेन एक स्ट्रेस के फॉर्म में चला जाता है कि वो ढूंढता है कि क्या होने वाला है, क्या करने वाला है।
जी।
उसको नींद नहीं आती, उसको पैनिक अटैक्स पड़ते हैं, बेचैनी होती है, मजबूरी में वो टीवी देखने लगता है, मजबूरी में कुछ लिखने लगता है, मजबूरी में लोगों से फ़ोन पे बात करता है और वो स्ट्रेस को अगर बात ना की जाए तो वो डिसऑर्डर में कन्वर्ट होता है।
जी।
उस टाइम भी अगर बात ना की जाए तो डिसऑर्डर से वो डिसऑर्डर में कन्वर्ट होता है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहनत करने की और बहुत ज़्यादा मेडिकेशंस की ज़रूरत पड़ती है।
कोरोना संक्रमण में मानसिक स्वास्थ्य का कितना अहम रोल है?
देखिए, किसी भी संक्रमण में, किसी भी बीमारी में, किसी भी समस्या में 100 परसेंट मानसिक संतुलन का होना बहुत ज़रूरी है। दो पेशेंट जो कि सेम डिसीज़ कर हैं, उसमें एक बहुत पॉजिटिव है और एक पॉजिटिव नहीं है, उन दोनों को रिकवरी में टाइम लगता है।
जी।
जो बहुत पॉजिटिव है वो शायद 10 दिन में कट जाए फॉर एग्जांपल, और जो पॉजिटिव नहीं है हो सकता है उसको दो या तीन महीने लगें।
जी।
तो पॉजिटिव होना, मानसिक संतुलन का होना, हमें बहुत काम होना, स्थिति को समझना और समझाना बहुत ज़रूरी होता है।
तो मतलब कुल मिला के आधी जंग अगर कोई कोरोना पॉजिटिव है तो वो तभी जीत जाएगा जब उसका मानसिक संतुलन ज़्यादा बेहतर होगा।
शशांक जी, मैं इस चैनल के माध्यम से पूरे भारतवर्ष को जो लोग देख रहे हैं कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे विशेषज्ञ हमारे भारतवर्ष में इसमें काम कर रहे हैं, जिसमें थिंक टैंक हमारे खुद के प्रधानमंत्री भी हैं, थिंक टैंक जो बहुत काम कर रहे हैं।
जी।
तो जब बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट काम कर रहे हैं तो हमें बहुत ज़्यादा सोचने की या चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वो एक्सपर्ट हैं, हमें अपडेट्स दे रहे हैं, हर हफ्ते हमारे पीएम साहब का अपडेट्स आ रहा है। इस टाइम पर हमें सपोर्ट करने की ज़रूरत है। जिन विषयों पर हम ज़्यादा परेशान हैं, इकोनॉमी परेशान है, फाइनेंशियल पे परेशान है, फाइनेंशियल क्रंच पे परेशान है, उस पर इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके हाथ में कुछ है नहीं। जब लॉकडाउन से हम बाहर आएंगे तब हम कुछ इसके अंदर पॉजिटिव देख पाएंगे और पॉजिटिव होगा ही।
तो इसको डिप्रेशन का ही एक रूप समझे?
डिप्रेशन का बिल्कुल रूप समझें, और हमारे इंडिया में लगभग 36% के लोगों के जो घर हैं वो थोड़े छोटे हैं, वो वन बी एच के में रहते हैं।
जी।
जैसे मेट्रोज में बड़े घर हैं या विला हैं, मेंशन है, बट हमारे इंडिया में छोटे घर हैं। और जो लोअर मिडिल क्लास है और जो लोअर क्लास है उसके पास, जैसे हम बहुत जगह अभी कुछ सेवाएं दे रहे हैं तो वहाँ देख रहे हैं कि झुग्गियाँ हैं, झोपड़ी हैं, तो छोटी जगह में जब तीन और चार लोग रहते हैं और बहुत सारी सुविधाएं नहीं हैं तो ऑटोमेटिक डिप्रेशन बनता है।
जी।
और बाहर निकल के एक फ्रेश एयर, जो पहले घूमते थे, काम करते थे, दो पैसे कमाते थे, उसकी संभावना भी ख़त्म हो गई है। तो जब जहाँ पर टीवी नहीं है, जहाँ पर सुविधाएं नहीं है, तो डिप्रेशन तो आप समझ सकते हैं कि आ ही जाता है।
तो शुरुआती लक्षणों की अगर हम चर्चा करें कि इसके शुरुआती लक्षण क्या कुछ होते हैं?
हम्म। देखिए, उसमें बहुत ज़्यादा वो सोने लगता है या बिल्कुल सोना बंद हो जाता है। या तो वो सत्रह अठारह घंटे बेड से नहीं उठेगा, उसका मन नहीं है नहाने का, उसका मन नहीं है खाने का, उसका मन नहीं है बात करने का, या फिर वो बहुत ज़्यादा बिल्कुल बिल्कुल सो नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा टीवी देख रहा है या बिल्कुल नहीं देख रहा है। तो एक असामान्य लक्षण है उसका कि बहुत ज़्यादा खा रहा है या बिल्कुल नहीं खा रहा है।
पर कुछ लोगों की आदत भी होती है तो उससे कैसे हटे, क्योंकि कई लोग <laughs> लंबे देर तक सोते हैं या फिर इतना
घर में जो मम्मी होती हैं, पापा होते हैं, उनको पता होता है कि मेरा बेटा जैसे सपोज़ इसका जो टेंडेंसी है वो सामान्य रूप से इतनी है, तो वो समझ जाते हैं कुछ गड़बड़ है। जैसे हम नॉर्मली अगर कोई छः बजे सो के उठता था, जब हम सामान्य रूप से लॉकडाउन के पहले की बात करें, तो अभी मैं देख रहा हूँ इंडिया में लगभग 73 परसेंट लोग, उसमें ज़्यादातर यूथ हैं, वो सुबह 10 और 12 के बीच में उठ रहे हैं।
जी।
और हालांकि उनकी आंख सुबह खुल जाती है, बट उनको लगता है काम तो कुछ करना नहीं है, कुछ ऐसा है नहीं, तो फिर सो जाते हैं, वो फिर उठते हैं, फिर उठ हमें सो जाते हैं। और जो व्हाट्सएप का, जो सोशल मीडिया का दायरा है, उसको अगर आप देखें तो कई लोग सुबह आपको साढ़े तीन बजे चार बजे भी व्हाट्सएप पे मिल जाएंगे, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। चौबीस घंटे को एक अच्छे से प्लान करना चाहिए। अगर हम माइंड को ये बताएं कि हम वर्किंग हैं, हम बेडरूम से निकल के जो टाइम नहाने का हमारा टाइम था बेसिक्स, तो वो दो घंटे के बाद कर लें। अगर छः बजे का टाइम था तो हम आठ बजे कर लें, दो घंटे और एक्स्ट्रा दे दें।
जी।
और बेडरूम से उठ के फ्रेश होकर और तैयार होके हम थोड़ा बाहर आ जाएं और बाहर बैठ के बहुत सारी इंडोर एक्टिविटीज़ हैं, जैसे आउटडोर एक्टिविटी हुआ करती थी, हम बाहर जाते थे, जिम जाया करते थे, वॉक करते थे, तो इंडोर भी बहुत कुछ है, इंडोर बीस एक्टिविटी हैं, अगर उसको हम करें तो मुझे लगता है कि 99 परसेंट केसेज में प्रॉब्लम या डिसऑर्डर या फियर होने की संभावना नहीं है।
जी। तो कुल मिलाकर जो दैनिक दिनचर्या है, आप कह रहे हैं कि उसको ना तोड़ें।
बहुत ज़रूरी है। देखिए, अगर आप दिन में बारह बजे उठते हैं और बारह बजे उठ के फिर आप ब्रेकफास्ट और लंच का सिस्टम आपका ऑलमोस्ट एक ही हो गया है, और कई बार रात में बहुत ज़्यादा आप दो बजे तीन बजे खा के सो रहे हैं तो सुबह फिर उतना मन नहीं करता, तो पूरा एक डिसबैलेंस हो गया, आपकी सामान्य जो प्रक्रिया थी वो असामान्य हो गई।
जी।
तो अगर आप वापस अपने बैक टू बेसिक्स पे चले जाएं, थोड़ा कोशिश करें, तो ये जो डिसऑर्डर, फियर, फोबिया हो रहे हैं, जो मानसिक असंतुलन है या डिप्रेशन के कारण बहुत ज़्यादा कारण बन रहे हैं, वो कारण नहीं बनेंगे। और अभी भी हम कुछ लोगों को जानते हैं जिन्होंने अपने आप को बहुत पकड़ के रखा है, अपने अपनी बैलेंस लाइफ को प्लान किया है, उन्होंने टाइम मैनेजमेंट को प्लान किया, वो लिख रहे हैं, वो खेल रहे हैं, इंडोर खेल रहे हैं, वो कविताएं लिख रहे हैं, वो मूवी भी देख रहे हैं, तो उनको इस तरह की समस्याएं नहीं आ रही हैं।
जी। तो मतलब लक्षण वही है कि आप नींद पूरी नहीं ले रहे हैं या फिर सो ही रहे हैं।
पैनिक अटैक्स पड़ने शुरू हो जाएंगे आपको, बहुत ज़्यादा आपको बहुत गुस्सा आने लगेगा, आपको मन करेगा कि मैं किसी से घर से यहाँ से भाग जाऊँ, आपको मन करेगा कि मुझे खाना नहीं खाना है, वो किसी से बात नहीं करेगा, गेट बंद कर लेगा, मम्मी पापा उसको बुलाएंगे बच्चे को या बड़े को, तो वो गेट में नहीं उठ रहा हूँ, मैं बाद में बात करूँगा, ऐसा कुछ होता है।
जी। हम्म।
या कुछ कार्टून देखेगा तो उसकी एक्टिंग करने लगेगा कार्टून की, वैसा बन जाएगा बाहर निकल के, तो थोड़ा असामान्य दिखेगा वो।
जी। हम्म।
तो उस टाइम पर जो माता पिता हैं या घर में जो भी कंसर्न व्यक्ति है, उसको उससे बात करने की ज़रूरत है। एक बार, दो बार, तीन बार बात करें और उसको बोलें कि ये परमानेंट ना हो जाए आपके साथ। अगर वो नहीं कर पा रहे तो उनके बहुत क्लोज मामा हैं, चाचा हैं, भाई हैं, भाभी हैं, बहुत कुछ लोग कनेक्शन में होते हैं, उनसे बात करें।
जी।
उनसे भी अगर आप वो नहीं कर पा रहे हैं तो किसी एक्सपर्ट का एडवाइस ले लें। फ़ोन पे बहुत सारी लाइनें जो फ्री ऑफ कॉस्ट सुविधाएं दे रही हैं, उनसे वो लोग एक्सपर्ट से एडवाइस ले सकते हैं।
जी। तो मतलब माने कि झुलझुलाहट होना, गुस्सा आना, चिड़चिड़ापन होना, ये शुरुआती लक्षण है।
हाँ जी, सब डिप्रेशन के शुरुआती लक्षण हैं, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
शरीर में क्या कुछ प्रभाव पड़ता है उस व्यक्ति के?
शरीर में देखिए आजकल शारीरिक तो कुछ रहा नहीं है, सब कुछ मानसिक ही है। तो लोगों का वेट मैनेजमेंट पे लोग अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं, तो उनका वेट बढ़ जाता है।
हम्म।
और बहुत सारे लोगों को अभी हम देख रहे हैं कि स्किन की प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि उनका सिस्टम बहुत अलग हो गया है, तो उनको स्किन में कुछ स्पॉट पड़ सकते हैं, उनको कुछ दाने पड़ सकते हैं, या उनको डिसऑर्डर, फियर, गुस्सा आ सकता है, शरीर का वेट एकदम गिर सकता है, शरीर का वेट बढ़ सकता है, आंखों में कुछ ऐसे खुजली हो सकती है। तो ये सारे डिप्रेशन के बेसिक लक्षण हैं कि यहाँ पर आपका शरीर भी कहीं ना कहीं सपोर्ट नहीं कर रहा है।
नहीं कर रहा। जो कुछ लोग मानसिक रोग से पहले से ही पीड़ित हैं, उनको क्या कुछ विशेष सावधानियां बरतनी चाहिए इस वक्त?
देखिए, उन्होंने काफ़ी लोगों ने मेडिसिन मेडिकेशन पे हैं तो वो मेडिसिन बिल्कुल ना छोड़ें। पहली चीज़ मेडिसिन ना छोड़ें और अपने डॉक्टर्स के साथ फ़ोन पे कनेक्ट रहें। अगर लग रहा है कि वो उनको हेल्प की ज़रूरत है तो हमारे शहर में, हर शहर के अंदर डॉक्टर्स हैं, उनके फ़ोन नंबर्स अवेलेबल हैं, उनसे बात करते रहें। अपना जो विटामिन्स, मिनरल्स और प्रोटीन का एक सिस्टम है वो ठीक रखें, खाने के सिस्टम को ठीक रखें, पानी इंटेक्स, पानी इंटेक्स बहुत अच्छे से लें। और हमारे घर के अंदर हम कुछ बेसिक एक्सरसाइज ज़रूर कर सकते हैं, सिटअप लगा सकते हैं, ट्विस्ट कर सकते हैं, वो करें।
जी।
यूट्यूब पर और सोशल मीडिया पे बहुत अच्छी आसन है जो कि हम बेड पे, अपने बिस्तर पे कर सकते हैं, हम नीचे बैठ के कर सकते हैं, लेट के कर सकते हैं, वो लोग वो कर लें। और हमारे यहाँ लगभग 90 परसेंट केसेस में क्या है कि हम थोड़ा सा बाहर 100 मीटर 50 मीटर निकल भी सकते हैं, तो वहाँ चले जाएँ, दो चार पाँच राउंड लगा लें, वॉक कर लें, जैसे कि पूरी बॉडी आपको सपोर्ट कर पाए।
जी।
तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो कि हमें करनी चाहिए जिससे कि हमारा डिप्रेशन का लेवल डिसऑर्डर में कन्वर्ट ना हो।
कोई भी मानसिक रोगी होता है उसके लिए नई चीज़ अपनाना बहुत चुनौतीपूर्ण रहता है और आपने कई केसेस ऐसे देखे भी होंगे। अब कोरोना जैसी महामारी आई है, इस बीच प्रिकॉशंस लेने हैं, पर अब बहुत से लोग प्रिकॉशंस नहीं ले रहे हैं, चाहे उनका मानसिक स्तर उस लेवल पे ना हो, तो क्या कुछ सावधानी रखें उनके जो पेरेंट्स हैं या फिर परिजन हैं?
देखिए, मैंने इससे पहले भी बताया कि उनका वो बहुत ही डिफरेंट पेशेंट्स होते हैं और उनका मेडिसिन्स को कई बार पेशेंट मेडिसिन नहीं लेता है कि मुझे कोई एक्सेप्ट नहीं करता कि मुझे कुछ प्रॉब्लम है, तो उसको डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं कि खाने में मिला के जो ब्रेकफास्ट है लंच में मिला के दे सकते हैं।
जी।
और जब वो पेशेंट है तो उस पर गुस्सा ना करें, बिल्कुल गुस्सा ना करें। वो कितना भी गुस्सा करे आप शांत होकर बैठें, उससे बात करें, उसकी हाँ में हाँ मिलाएं। वो कह रहा है मुझे बाहर जाना है, थोड़ा उसको बाहर जाने दें, 100 मीटर 200 मीटर जाने में कोई दिक्कत नहीं। तो सोसाइटीज़ हैं जितनी भी लॉकडाउन है तो वहाँ तक तो वो जाके बाहर जा सकता है। और उसके खाने पीने का विशेष ध्यान रखें और उसके सोने का ध्यान रखें, उसे मोटिवेट करें कि आपको आठ घंटे की नींद की बहुत ही सख्त ज़रूरत है और डॉक्टर ने बोला है, कुछ कसम दे के, कुछ संस्कार सभ्यता की बात करके, कुछ प्यार से समझाएं तो वो काफ़ी हद तक आपको मतलब सपोर्ट करेगा।
अभी तक आपकी बातों का निष्कर्ष निकालें तो कुल मिलाकर यही है कि खुद को ये ना महसूस कराएं कि आप मानसिक कैद में हैं।
देखिए, ये जो लॉकडाउन है इसमें बहुत सारे एक्सपर्ट काम कर रहे हैं और इसमें बहुत कुछ हमारा नहीं चल सकता क्योंकि एक बहुत ही विश्वव्यापी समस्या है और हमारा घर में रहना और पॉजिटिव रहना और एक इशू में ना पड़ना भी हमारे भारतवर्ष के लिए बहुत बड़ी सपोर्ट है।
जी। हम्म।
एक तो हम कोविड नाइन्टीन से, कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं और बहुत सारी हमारी सामाजिक संगठन और हमारी मीडिया और हमारी पुलिस और हमारे पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स उसमें सपोर्ट कर रहे हैं और उसमें अगर कुछ और समस्या आ जाती हैं तो फिर एक सरकार को और एक समाज को थोड़ा सा समस्या फेस करनी पड़ती है। तो उनके लिए एक बहुत बड़ा ये सपोर्ट है कि हम अपने आप को संभाल लें।
जी।
हर व्यक्ति अगर अपने आप को संभाल लेता है और अपने आसपास दो चार पाँच जो परिवार के लोग हैं उनको संभाल लेता है तो हमें नहीं लगता कि हम समस्या से बाहर नहीं निकल पाएंगे।
अगर कोई व्यक्ति अकेला है इस दौरान, या फिर अमूमन देखें महानगरों में कई लोग हैं जो फंसे हुए हैं, अपने घर जाने की कोशिश कर रहे थे पर नहीं जा पाए, लॉकडाउन है, तो ऐसे में वो व्यक्ति क्या कुछ अकेले में जो है वो क्या कुछ कदम उठाए, क्या कुछ सावधानियां बरते इस दौरान?
जी। देखिए, जब लॉकडाउन से पहले यूथ जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड का हिस्सा रहा है, हमारे इंडिया में लगभग 43% कॉर्पोरेट वर्ल्ड है जहाँ पर हमारा जो भविष्य है, हमारे जो यूथ हैं वो काम कर रहे हैं। तो यूथ का एक हमेशा से, मैं बहुत साल से इस प्रोफेशन में हूँ, मैं, मुझे वो बोलते थे कि टाइम नहीं मिलता, संडे भी जाना पड़ता है, हम कुछ लिखना चाहते हैं, कुछ कविताएं लिखना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ किताब, बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी लिखना चाहते हैं, हमारे बहुत सारे दोस्त हैं बचपन के, उनसे बात करना चाहते हैं, लेकिन टाइम नहीं है।
जी। जी।
और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में क्या हुआ है कि टाइमिंग का पहले जो सात घंटे आठ घंटे की एक नौकरी हुआ करती थी, अब नहीं रही। अब आपको रात में भी काम कर रहे हैं कॉल सेंटर में, केपीओ में, वीपीओ में, और संडे भी आपको जाना पड़ता है। जैसे अगर आप मीडिया की बात करें तो मीडिया की नौकरी चौबीस घंटे की है, आप कभी भी कहीं भी आपको जाना पड़ेगा।
जी।
वो आपका एक फ़र्ज़ भी है, कर्तव्य भी है, क्योंकि आप बहुत बड़े राष्ट्र के एक स्तंभ भी हैं। तो एक भगवान ने आपको कहीं ना कहीं अगर इसको पॉजिटिव दृष्टिकोण से देखें तो आपको एक बहुत बड़ा समय दिया है, जिस समय को आप यूटिलाइज कर सकते हैं।
जी।
एक बात तो तय है कि आप बाहर नहीं जाएंगे, तो आप घर में रह के क्या करें, आप किताब लिख सकते हैं, आपके बचपन के जो फ्रेंड्स हैं उनसे बात कर सकते हैं, और बहुत सारे ब्लॉगर बना सकते हैं लोगों को मोटिवेट करने के लिए।
हम्म। जी।
और आपको एक बहुत सरकार ये भी चाहती है कुछ सामाजिक संगठन या कुछ एक्सपर्ट्स हमें सपोर्ट करें, तो जो लोग थोड़े नेगेटिव हो रहे हैं उनसे आप उनको आप पॉजिटिव कर सकते हैं। और एक बहुत सारी इंडोर एक्टिविटीज इसको आप कर सकते हैं। बहुत सारे संबंध हमारे ख़राब थे, उन संबंधों को हम धीरे धीरे व्हाट्सएप के माध्यम से, बातचीत के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से और उनसे कॉल करने के माध्यम से बात कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का शारीरिक बहुत प्रॉब्लम था, अभी आप देखें एटमॉस्फेयर बिल्कुल साफ़ हो चुका है।
जी।
आप देखें कि इस टाइम अगर आप वॉक करें, थोड़ी सी वॉक करें, टेरेस पे चले जाएं या इंडोर ही करें तो आपको अच्छा लगता है। तो जो बहुत सारे छोटे छोटे सपने थे हमारे, जो हम सोचा करते थे कि यार हम, हमें एक समय मिलेगा तो हम करेंगे, तो वो एक समय भगवान ने, सुप्रीम सोल ने आपको दिया है।
जी।
तो उस समय का कहीं ना कहीं सेवेंटी एट्टी परसेंट आपको यूटिलाइज करना चाहिए, जिससे कि आप एक नई शेप में, नए दृष्टिकोण से और नए एक शारीरिक और मानसिक एक नए दृष्टिकोण से इस लॉकडाउन के बाद बाहर निकलें।
जी। मानसिक स्वास्थ्य को मजबूत करने के लिए परिजनों के साथ समय बिताएं, एक बहुत अच्छा विकल्प हो सकता
बहुत ये बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है कि आप प्लान करें कि डोमेस्टिक जो काम होता है वो कई बार पुरुष ये सोचते हैं कि ये महिलाओं का काम है, ऐसी बात नहीं है।
है। जी।
और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में पुरुष भी जो उनके साथ रहते हैं, महिलाएं हैं जो उनकी पति पत्नी है वो साथ में काम करते हैं, तो घर में काम करें, कुछ डिसाइड कर लें कि सुबह को हम चाय साथ में बनाएंगे या एक टाइम पे खाना साथ में खाएंगे। और इससे आजकल रामायण और महाभारत का एक जो प्रचलन शुरू किया है सरकार ने, बहुत ही सराहनीय है, उसको वो लोग देख सकते हैं और उसको देख करके सीख सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं कि हम एक घंटा रामायण देखेंगे और एक घंटे के बाद सपोज भगवान राम ने या भगवान राम ने या जो रावण के वचन थे या कृष्ण की जो भी जो जो भी हम देख रहे हैं डिस्कस की what we learn from this, हमने इस एक घंटे की इस रामायण से क्या सीखा, क्या सीखा और अपने जीवन में हम क्या इसके अंदर इम्प्लीमेंट करेंगे।
जी। जी।
तो अगर 10 मिनट की टॉक करें चलते फिरते तो हमारा समय का जो मैनेजमेंट है वो बहुत ईजीली हम वर्कआउट कर सकते हैं।
जी। गृहिणियों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप, क्योंकि अमूमन वो घर के कामों में इतना व्यस्त रहती है कि खुद के लिए समय नहीं निकालती, और समय निकलता है तो अब क्या कुछ करें?
देखिए, गृहिणी क्योंकि बात करें हमारे हिंदुस्तान की जो मातृशक्ति है वो बहुत ही व्यंजनों में व्यस्त है। मैं देख रहा हूँ हर दूसरे घर के अंदर वो बहुत एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और एक्सपेरिमेंट पतियों पे, बच्चों पे और जो परिवार में लोग हैं उन पे ही चल रहा है।
जी।
तो बहुत सारे व्यंजनों को वो एक ट्राई कर रही हैं, करना भी चाहिए कि वो घर के अंदर हलवा बना रहे हैं डिफरेंट, खीर बना रहे हैं डिफरेंट तरीके से, थोड़ा सा जो एक पिज़्ज़ा जो घर में बन सकता था वो भी बन रहा है। तो एक दो तीन घंटे उनके उसमें निकल रहे हैं। इसके अलावा उनके अपने बहुत कुछ बहुत कुछ सपने थे कि हम लिखेंगे, हम अपने जो इन लॉज हैं उनको टाइम नहीं दे पाए, फ़ोन पे ही बात करेंगे, मोटिवेट करेंगे। खुद को भी बहुत सारा काम करने का एक समय मिला है उनको कि अगर आज की डेट में 24 घंटे में 2-3 घंटे खुद को देना चाहें, एक्सरसाइज करना चाहें, योगा करना चाहें, मेडिटेशन करना चाहें, कोई अच्छे से खाना बनाना चाहें, किसी को मोटिवेट करना चाहें, पड़ोस में किसी को कुछ खाना देना चाहें, पड़ोस में संबंध को ठीक करना चाहें, तो ये बहुत बड़ा एक अच्छा एक पॉजिटिव प्लेटफॉर्म है जिस पे वो पॉजिटिव रह सकते हैं और आसपास के माहौल को, लोगों को पॉजिटिव कर सकते हैं।
जी। तो मतलब कुल मिलाकर देखें तो गृहिणियों का जो रोल है वो बेहद अहम हो जाता है। अगर वो पॉजिटिव रहेंगे तो परिवार के सदस्यों में भी वही एटमॉस्फेयर क्रिएट होगा घर के भीतर।
देखिए शशांक जी, हमारे भारतवर्ष में, हमारी सोसाइटी में सबसे बड़ा रोल तो मातृशक्ति का रहा है।
जी।
अगर वो नहीं है तो हमारी माँ नहीं है, अगर अगर वाइफ नहीं है, बच्चे नहीं है तो अच्छा नहीं लगता। तो उनका रोल तो हमेशा से पॉजिटिव रहा है। और इस टाइम पे जो पुरुष होता है, जो कि एक मोमेंटम था उसके अंदर, वो बाहर जाया करता था।
जी।
महिलाएं भी हमारे यहाँ बहुत काम कर रही हैं, काम करती आई हैं। लेकिन कुछ महिलाएं ऐसे हाउस वाइफ हैं, तो वो हाउस वाइफ हैं तो उनको खुद को मोटिवेट होने की ज़रूरत है और हस्बैंड को या बच्चों को जो मेल मेंबर उनको ही मोटिवेट करने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि उनको मोटिवेशन नहीं चाहिए, उनको भी चाहिए। तो ये वाइसा वर्सा, एक दूसरे के साथ प्यार से, सद्भाव से रहें, एक दूसरे को मोटिवेट करें और पूरे दिन को एक अच्छे से प्लान करें, कोई नए तरीके से प्लान करें कि आज हम कुछ नया करेंगे और डिस्कस करें आपस में बैठ के शाम को, और कोई मूवी देखें अच्छे से और काफ़ी लोगों से बात करें, पॉजिटिव रहें।
जी। जी। मतलब विकल्प बहुत है, कुल मिला के बिजी रहें तो ज़्यादा बेहतर है। बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पर क्या कुछ नज़र रखें इस वक्त अभिभावक, उस बारे में?
देखिए, बच्चे का थोड़ा सा काफ़ी समस्याएं आई हैं क्योंकि बच्चे थोड़े बाहर खेलते थे और उनका एक सिस्टम था स्कूल जाने का, वो बंद हो गया है।
जी।
ऑफलाइन वो क्लासेस के अंदर पढ़ते थे, अभी ऑनलाइन कुछ शुरू कर दिया गया है। तो बच्चों के बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं हम, हम तो ऑफलाइन क्लास में भी नहीं पढ़ते थे तो ऑनलाइन कैसे पढ़ेंगे।
जी।
तो उनके साथ हमारी इंडिया में क्या है कि माता पिता काफ़ी हद तक क्वालिफाइड हैं, तो उनके लेवल पे आ जाएं, बच्चों के लेवल पे आके एक टाइम सेट कर दें कि तुम खेलना चाहते हो इंडोर, ये चलो खेलो।
जी।
अब कैरम खेलना है, लूडो खेलना है, आपको चेस खेलना है, आपको रामायण देखनी है, आपको कार्टून देखने हैं, आपको मूवी देखनी है, आपको कुछ खाना है, आपको कुछ पीना है, सब कुछ करो।
लेकिन ये एक दो घंटे का सिस्टम पढ़ने का होगा और उस एक दो घंटे में उनके साथ में बैठ जाएं और अगर पॉसिबल है, अगर वो कर सकते हैं तो सिलेबस को जिसको हम आज पढ़ने जा रहे हैं उसको पाँच मिनट पहले देख लें।
जी।
जैसे कि कई बार बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं और हम जवाब नहीं दे पाते क्योंकि हमारा सिलेबस उस टाइम पे अलग था और बच्चों का अभी अलग है।
जी।
तो कई बार हम ये खुद ही हास्य का पात्र बन जाते हैं कि अरे हमें बच्चों के बारे में पता नहीं है। तो दस मिनट देख लें और दो घंटे बैठें और उन पर गुस्सा ना करें, मारपीट ना करें, उनको दोस्त समझें। चार पाँच दिन जब प्रैक्टिस करेंगे तो वो जो सिस्टम चार बजे से सपोज छः बजे छः बजे का है तो बच्चे खुद बोलेंगे हमने सब कुछ सुबह से अच्छे से किया, चलो पापा आप बैठते हैं, चलो मम्मा बैठते हैं, पढ़ते हैं। तो सिस्टम बनाने की ज़रूरत है। जब थोप थोपे ना उनके ऊपर कि आपको पढ़ना है, ये सिलेबस है, या आपको ऑनलाइन डालना है, आपको ईमेल करनी है अपने स्कूल को, तो थोपने से बच्चे थोड़ा उसको डायरेक्शन ऑफ ऑर्डर समझते हैं।
जी।
यहाँ पर डायरेक्शन ऑफ एसोसिएट, मिलजुल के उनके लेवल पे आके समझने की, समझाने की ज़रूरत है।
जी। बच्चों में कैसे आके कि बच्चा दबाव में है या नहीं है, तनाव में है कि नहीं है, क्या वही सेम सिम्टम्स हैं या अलग होते हैं बच्चों?
थोड़े से अलग होते हैं, बच्चा ज़िद्दी होता है और बच्चों में देखा जा रहा है अभी कि बच्चे जो हैं लाइफ का जो एक वैल्यू होती है, एक जो मूल्य होता है, जैसे हमारे जो धर्म है उसमें बोला गया है कि चौरासी लाख योनियों के बाद एक पुरुष का जन्म मिलता है या स्त्री का जन्म मिलता है। तो बच्चों को जीवन की वैल्यूज़ नहीं है, बहुत छोटी बात पे वो कई बार गाली गलौज भी कर जाते हैं, कई बार उनका व्यवहार ख़राब हो जाता है और कई बार हमने देखा है इंडिया में सुसाइड तक कर जाते हैं।
जी।
तो बच्चों एकदम एकदम बहुत कम केसेस में बच्चे एकदम कोई बड़ा अटैम्प्ट लेते हैं।
जी।
97% केसेस में दिख रहा होता है इसे गुस्सा आ रहा है, या तो गुस्सा वो गुस्सा कर सकता है कि उसे बहुत ज़्यादा जीवन का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन गुस्सा करने के बाद वो आप उससे जाके बात ज़रूर करें, अपने ईगो को थोड़ा नीचे करके चले जाएं, छेड़ दें उसको, बात कर लें क्या हो रहा है।
जी।
और अगर आप सॉरी भी बोल देते हैं, जिसमें बच्चे को उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, सॉरी बोलने से ऐसा नहीं होता कि आपको कोई सेल्फ रिस्पेक्ट पे कोई क्वेश्चन मार्क आता है। और अगर छोटा बच्चा है तो उसको अलग ना सुनाएं इन दिनों में, कोशिश करें कि हफ्ते में चार दिन या तीन दिन उसके साथ में चले जाएं सोने। अगर वो नहीं आ रहा है तो आप बारह बजे, एक बजे, दो बजे साथ में चले जाएं सोने के लिए उसके।
जी।
और वो कहाँ पर कैसे क्या चीज़ कर रहा है, कितना गुस्सा कर रहा है, किस तरह का कुछ तोड़ फोड़ तो नहीं कर रहा है। तो अगर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही है जहाँ पर कि उसने कुछ उठा के गिलास फेंक के मार दिया है, तोड़ दिया है, या चेयर तोड़ दी है, या गेट को ऐसे बैंग कर दिया है, या मोबाइल तोड़ रहा है, तो आपको वहाँ पर थोड़ा सा सीरियस होने की ज़रूरत है। वहाँ पर उसको समझाएं या एडवाइज़र्स जितने भी एक्सपर्ट हैं उनकी एडवाइस या उनकी काउंसलिंग भी वो ले सकते हैं।
जी। कामकाजी लोगों के लिए एक नई चुनौती आया है वर्क फ्रॉम होम, और इस दौरान उनको ऑफिस का यानी कि कार्यालय का वो माहौल नहीं मिल पाता घर के भीतर जो उनको चाहिए होता है। एट ए टाइम आपके आसपास ही आपकी तमाम फाइलें होती है या फिर तमाम ज़रूरी दस्तावेज होते हैं। इस दौरान वो चिड़चिड़ापन भी आ जाता है, तो वो लोग कैसे अपने बारे में वर्क करें?
देखिए, ये तो शशांक साहब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये बहुत मेजोरिटी में देख रहे हैं कि बहुत प्रॉब्लम्स हो रही है उन लोगों को, क्योंकि एक ऑफिस जाने का एक सिस्टम होता है कि हम तैयार होते हैं, हम अच्छे से कपड़े पहनते हैं, टाई पहनते हैं और हम कार निकालते हैं, स्कूटर निकालते हैं, फिर हम ऑफिस जाते हैं, ऑफिस का माहौल होता है, फाइल होती है।
तो ऐसा कुछ भी होने की संभावना तो अब नहीं है।
जी।
लेकिन एक कुछ समय जो क्रांति देखी थी, जो एक्सपर्ट की एडवाइस थी, वो ये थी कि इंडिया को भी वर्क फ्रॉम होम करना चाहिए। तो कुछ जो एक्सपर्ट थे बैंगलोर में, जो मेट्रोज हैं हैदराबाद में, उनसे मेरी बात होती थी कि आप क्या कर रहे हो कि हम घर पर ही हैं, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप देखें तो ये पॉजिटिव ही है कि आपको घर का एटमोसफियर भी मिल रहा है, आपको चाय भी पी सकते हैं, आप जाके वहीं पे दस मिनट लंच भी कर सकते हैं। जैसे चाइना, कुछ कंट्री ऐसी है हमारी जहाँ पर वर्क फ्रॉम होम बहुत सालों से चल रहा है। यहाँ इंडिया में भी है, लगभग तीन चार परसेंट लोग वर्क फ्रॉम होम करते हैं।
जी।
तो एक बात तो ये ये जो सपोर्ट हम सरकार को दे रहे हैं कि हम घर से नहीं निकल रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है।
जी।
और दूसरी बात यह है कि हम घर को अगर एक घर में अगर वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो एटलीस्ट हम काम कर रहे हैं और सैलरी मिल रही है। ऐसे बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं जिनको कोई काम नहीं है, वो वर्क फ्रॉम होम कर ही नहीं सकते, वो इतने क्वालिफाइड नहीं है कि लैपटॉप लेके या वो फ़ोन लेके ऐसा काम कर सके।
जी।
तो इसको पॉजिटिव समझें। और ब्रेन को, सबकॉन्शियस माइंड को और मेडुला और स्पिन जितने हमारे ब्रेन हैं उन सभी माइंड को ये बताने की ज़रूरत है कि भाई ये घर ही घर नहीं है, ये ऑफिस है।
जी।
तो थोड़ा सा एक पॉजिटिव आएगा कि हाँ, अब एक आपने रूम ले लिया, उस रूम के अंदर आप जो भी काम कर रहे हैं, लैपटॉप पे काम कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं।
जी।
तो ये थोड़ा सा इसको संभालने की ज़रूरत है अभी कि आपको सेम एटमोसफियर मिलेगा, वो अभी चांसेस थोड़ा सा नहीं है।
आपने बताया कि हाल के दिनों में कई केसेस आपके सामने आए हैं, काउंसलिंग आप उन लोगों की कर रहे हैं, क्या कुछ चुनौती आ रही है इस वक्त, वो भी लॉकडाउन के दौरान जो है?
लॉकडाउन में सेम टाइम पर जब दो केस ऐसे होते हैं, 96% केसेस में हम फ़ोन पे कर लेते हैं। हमारी एक टीम है जो कि उनको मोटिवेट कर पाती है और रात में भी हम बाहर रहते हैं, दिन में भी रहते हैं। बट चार परसेंट केसेस में एक टाइम पे जो दो केस होते हैं, एक डिफरेंट लोकेशन पे है और वो बात करने को तैयार नहीं है, उसने कमरे को बंद कर लिया है या छत पे से किसी ने उसको पकड़ा हुआ है, वो जंप करना चाहता है और वहाँ पर किसी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट को, मनोवैज्ञानिक को पहुँचने की ज़रूरत है कि वो उसको सुन ले। तो वहाँ पर एक टाइम पे दो जगह जाना थोड़ा पॉसिबल नहीं होता।
जी।
एक तो ये है। दूसरा ये जब हम पहुँचते हैं तो वो सुनना नहीं चाहता क्योंकि कई सारे एक्सपर्ट हैं, वो खुद भी बहुत क्वालिफाइड हैं और वो ये बोलते हैं कि आप हमें क्या समझाएंगे, क्योंकि उनका जो एक back back of the mind है वो बहुत डिफरेंट है उस टाइम पर। तो वहाँ पर जब नहीं सुनता तो बहुत लंबा समय लगता है और लॉकडाउन में तीन घंटे चार घंटे किसी को सुनना एक चैलेंज हो जाता है हमारे लिए। और कई बार हमारी टीम जो होती है उसको जाना पड़ता है, कुछ डॉक्टर्स की टीम है, तो कई बार पुलिस जो कि बहुत अच्छा काम कर रही है तो वो कहीं ना कहीं उनसे एक सवाल पूछ ही लेती है आप कहाँ जा रहे हैं, तो वो पाँच दस मिनट का जो एक कन्वर्सेशन है समझाना, वो भी एक टाइम थोड़ा सा किल कर देता है।
जी। Excess of use of internet, यानी कि इंटरनेट का सबसे ज़्यादा प्रयोग करना, सोशल नेटवर्किंग साइट में ज़्यादातर रहना, अभी समय है लोगों के पास, तो इसका आप क्या मानते हैं कि इसका उपयोग अधिक करना, क्या वो भी मानसिक तौर पर कहीं ना कहीं प्रभाव डालता है?
देखिए, लगभग 67% जो केसेस हमारे पास आए हैं उसमें उनका मैक्सिमम ये जो सोशल मीडिया पर रहने से कारण बना है। और उनका टीवी मैं देख रहा हूँ कि अगर वो सुबह आठ बजे उनकी आँख खुलती है तो वो जो स्विच साइड में होता है उसको वो ऑन कर देते हैं और जब तक वो सो नहीं रहे हैं तब तक वो टीवी चल रहा है। और हम ये देख रहे हैं कि तीन और चार चैनल से ऊपर नहीं जा रहे हैं। कभी कभी वो मूवीज़ देख रहे हैं, कभी कभी रामायण ऐसा कुछ देख रहे हैं, संस्कार सभ्यता की बात कर रहे हैं और बहुत मैक्सिमम टाइम पे वो न्यूज़ देख रहे हैं।
जी।
और न्यूज़ देखना बहुत ही ज़रूरी है, अपडेट्स होना चाहिए, लेकिन कंसिस्टेंट लगातार अगर आपका ब्रेन एक ही न्यूज़ देखेगा जो कि अपडेट के लिए अच्छी है, लेकिन किसी की डेथ हो गई और कहीं पर ये वायरस के कुछ और केस सामने आ गए, इसमें कुछ नेगेटिव हैं कुछ पॉजिटिव हैं, तो ब्रेन एक डरने लगता है। और कुछ समय के बाद लगभग 21-22 घंटे कोई इसको देख ले तो उसको महसूस होता है कि मैं हूँ ये, कहीं ना कहीं मैं ही, ऐसा तो नहीं हो रहा है ऐसा।
जी।
और बहुत सारी जो एक्सपर्ट हैं उनकी एडवाइस बहुत अच्छी होती है कि आप टच ना करें, आप मेड्स को ना बुलाएं, आप न्यूज़पेपर में भी बहुत कुछ हो सकता है, बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं, तो वो डरने लगता है।
जी।
तो what is my suggestion, humble request, मेरा अनुग्रह अनुरोध है सभी लोगों से कि मीडिया जो हमारा टीवी है उसको ज़रूर देखें, देखना चाहिए, लेकिन चार पाँच घंटे से ज़्यादा नहीं। चार पाँच घंटे में दो घंटे आप संस्कार सभ्यता की बात कर सकते हैं, एक घंटा दो घंटा मूवी देख सकते हैं।
जी।
और अपडेट्स के लिए जो बहुत ज़रूरी है, आप एक से दो घंटे न्यूज़ देख सकते हैं, इसके ऊपर नहीं। और जो व्हाट्सएप जो सोशल मीडिया है वो भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर उसको आप पंद्रह मिनट हर तीन घंटे में पंद्रह मिनट पे आ जाएं, पंद्रह मिनट देखा आपने, अपडेट्स लिखा, जो कुछ किया, उसके बाद वो चलेगा। लेकिन लगातार जो देख रहे हैं कि सत्रह अट्ठारह घंटे हम व्हाट्सएप पे इन चीज़ों पे हैं, तो कहीं ना कहीं ब्रेन का जो फंक्शन होता है वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पाता, अच्छे से नहीं कर पाता, सोचने समझने की क्षमता होती है वो नहीं रह पाती है, वो कहीं ना कहीं स्टक हो जाता है, तो उसको वापस आने में टाइम लगता है।
जी।
तो ये एक एडवाइस है कि उसको ज़्यादा ना देखा जाए।
तो कुल मिलाकर किताबों को अपनो अपना दोस्त बना लिया जाए इस वक्त तो ज़्यादा बेहतर है।
देखिए, हमारी सोशल मीडिया पे भी ऑनलाइन बहुत कुछ पढ़ने के लिए है, हमारे यूट्यूब पर बहुत कुछ पढ़ने के लिए है, और हम ई जो ई पेपर है उसको हम पढ़ सकते हैं, और किताबें भी उसके अंदर हैं, और किताबें हर घर में आप मैं मैंने देखा है कुछ किताबें होती हैं। तो अगर हम पंद्रह मिनट से पढ़ना स्टार्ट करें और उसको इम्प्लीमेंट करें तो हम देखेंगे चार पाँच दिन में, हफ्ते भर में पंद्रह से हम बीस मिनट जा रहे हैं, पच्चीस मिनट जा रहे हैं, और हमारे एक टाइम मैनेजमेंट ठीक हो पा रहा है। किताब ली हमने, एक कप चाय बनाई या कॉफ़ी बनाई, और हम कहीं जाके सोफे पे बैठ के आराम से पंद्रह मिनट बुक को पढ़ा, जो कि एक चलन ख़त्म हो रहा था कि हम सब मोबाइल पे चले गए थे, तो वो वापस आने की संभावना है और उससे पॉजिटिवनेस हंड्रेड परसेंट आएगी।
तो कुल मिलाकर अगर देखें तो धर्म से जुड़ी अगर किताबों को पढ़ें तो बौद्धिक ज्ञान में और ज़्यादा विस्तार होगा और मानसिक स्थिति को आप कैसे आंकते हैं उस दौरान?
पिछले जो शशांक जी चार पाँच साल से अगर हम बच्चों की बात करें जो कि 18 साल तक के बच्चे हैं, तो उनको संस्कार, सभ्यता, संस्कृति, धर्म की बात करें किसी भी धर्म की, तो नॉलेज का जो रेट था वो बहुत वोलेटाइल था, बहुत कम था और वो बहुत ख़राब लगता था कि बच्चों को राम और कृष्ण जो कि बहुत बड़े अवतार रहे हैं, उनके जीवन से लोगों ने सीखा है, उनकी नॉलेज नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो एक बहुत अच्छा समय उनके सामने है कि धर्म से, धर्म का मतलब है कि सीखना, डिसिप्लिन को सीखना और अपने जीवन में उन उन एक्सपर्ट्स को, महापुरुषों की जो भी बातें रही हैं उनको इम्प्लीमेंट करना। तो बच्चों के लिए शायद ये कंपलसरी कर देना चाहिए कि आपको 15 मिनट 20 मिनट आप किसी भी महापुरुष के बारे में पढ़ें और उसकी एक अच्छी बात को जो भी आपको अच्छा लगता है उसको अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें।
कार्यक्रम के अंत में चलते चलते क्या कहना चाहेंगे आप जनता को?
जो भी दर्शक ये देख रहे हैं, मैं आप सबसे अनुरोध करता हूँ कि आप सब लोग, मैं समझ सकता हूँ कि थोड़ा चैलेंज है कि आप घर के अंदर हैं और कोविड नाइन्टीन का इशू है। कोविड मतलब क्राउन, तो उस क्राउन को ख़त्म करना है और आपके बिना मदद के, आपके बिना सहयोग के हम सब नहीं कर पाएंगे। और हमारे बहुत सारे मीडिया कर्मी, हमारे बहुत सारा पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स अपने जान को हथेली पे लेके और बहुत सारे पुलिसकर्मी और बहुत सारे सामाजिक संगठन आपके लिए काम कर रहे हैं। आप घर में रहिए और हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि बहुत जल्दी हम इस समस्या से निकलेंगे और वापस प्यार से हम वापस मिलेंगे। Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे साथ इतने विस्तार से चर्चा की और जिस तरीके से डॉक्टर साहब बता रहे थे कि छोटी-छोटी बातें हैं जिनका विशेष तौर पर ख्याल रखना है और जितना हो सके अपनों के साथ समय व्यतीत करें, घर में रहें, सुरक्षित रहें। दूरदर्शन उत्तराखंड आपसे यही अपील करता है। नमस्कार।